सबको नमस्कार दिल्ली करोना के खिलाफ एक बहुत ही कठिन लड़ाई लड़ रही है आपका मुख्यमंत्री होने के नाते में आज आपके सामने इस करोना के खिलाफ दिल्ली का जो अभी तक का संघर्ष रहा है उसको संख्षेप में रफना जाता हूं हमारी लड़ाई मार्च के महीने में लगबग मार्च के महीने में शुरू हुई मार्च में पूरी दुनिया से जब पूरी दुनिया के अंदर करोना फैला हुआ था खासकर जिन जिन देशों में करोना फैला हुआ था वहां से भारतीście ने कहा कि वो अपने देश वापस लोटना चाहते हैं केंदर सरकार ने सही निर ने लिया और उन सब लोगों को वापस अपने देश लाने के लिए फ्लाइट्स का इंतजाम किया मार्च के महीने में विदेशों से खासकर उन देशों से जहां पर करोना ज़्यादा फैला हुआ था 35,000 लोग दिल्ली आए इन लोगों को एरपोर्ट पे स्क्रीन करते थे देखते थे कि बुखार है क्या कुछ चंद लोग जिनको बुखार था उन्हें आरे मिल सफदर्चंग में भरती कराया और बाकि सब को घर भीज दिया कुछ लोगों को कॉरिंटाइन किया था लेकिन अमूमन 35,000 लोगों को घर भीज दिया गया जाहिर है कि यह जितने लोग अपने अपने घर गए उस टाइम और यह सब उन दिनों करोना के बारे में जानकारी कम थी गाईडलाइन्स कंग थी यह सब लोग अपने अपने घर गए और जाहिर है कि एक से दूसरे को दूसरे तीसरे को करोना फेलता गया उन दिनों में तो टेस्टिंग किट भी अवेलिबल नही थी उन दिनों में तो टेस्टिंग लैब भी नहीं थी टेस्टिंग भी नहीं हो पाती थी फिर लॉक्डाउन हुआ और लॉक्डाउन की वज़े से लोग अपने अपने घरों में थे इसलिए कोरोना थोड़ा कम फैला मैं के अंतिम हफ्ते में जब लॉक्डाउन खुलना चालो हुआ तो उमीद थी कि करोना थोड़ा फैलेगा करोना थोड़ा बढ़ेगा पंदरा मै के आसपास से हम देखते हैं कि दिल्ली के अंदर करोना बढ़ी तेजी से बढ़ने लगा जब लॉक्डाउन खुला तो ऐसा उमीद थी कि करोना के केसे बढ़ेंगे लेकिन करोना के केसे उमीद से कहीं ज्यादा तेजी से बढ़े और जून के पहले हफते में आते आते फर्स्ट वीक अफ जून में दिल्ली के अंदर हमें बेड्स की कमी नज़र आने लगी टेस्टिंग की कमी नज़र आने लगी और बेड्स की कमी होने की वज़े से जब कुछ लोगों को बेड्स नहीं मिल पा रहे थे तो मौत का आंकड़ा भी बढ़ने लगा तब हमारे पास दो आप्शन्स थे एक आप्शन था लॉक्डाउन दुबारा लगा दिया जाए हमने बहुत सारे दूसरा आप्शन था कोरोना से लड़ा जाए जनता से पूछा जनता का कहना था कि लोगडाउन कब तक रहेगा कभी न कभी तो लोगडाउन आज नी तो कल कल नी तो परसों एक महीने बाद दो महीने बाद लोगडाउन तो खोलना पड़ेगा तो निर्ने लिया गया कि करोना से लड़ेंगे, करोना से मिलके सामना करेंगे, सारी दिल्ली के लोग मिलके करोना का सामना करेंगे, करोना से युद्ध करेंगे और तब ये पूरा प्लान बनाया गया और करोना से युद्ध में पांच हथियार तैयार किये गए पहला हथियार बेड्स की संख्या बढ़ाई हुई हमने देखा कि लोगों को कोई एक अस्पिताल से दूसरे अस्पिताल में दौड़ रहा है दूसरे से तीसरे में दौड़ रहा है बेड्स नहीं मिल रहे हैं बेड्स की बहुत कमी है मेरे पास रात रात भर फोन आते थे, मैं रात रात भर जाग के लोगों के लिए बेड्स का इंतजाम करता था पिछले कुछ दिनों से फोन आने बंद हो गए है पिछले एक महीने में हमने दिल्ली के अस्पतालों में करोना के मरीजों के लिए बहुत बड़े स्तर के उपर बेड्स का इंतजाम किया है हमने सबसे पहला निरने लिया कि दिल्ली के सारे बड़े अस्पतालों में कम से कम 40 प्रतिशत बेड्स करोना के मरीजों के लिए रिजर्व कर दिये दूसरा बड़ा निरने लिया दिल्ली के कुछ एक चंद बड़े अस्पतालों को प्राइवेट और सरकारी अस्पतालों को पूरी तरह से करोना अस्पताल डिकलेर कर दिया गया तीसरा बड़ा निरने लिया हमने कई होटलों को अस्पतालों के साथ अटैच कर दिया तो अस्पताल में सो बेड़ हैं लेकिन होटल में दो सो बेड़ और लग गए तो उस अस्पताल के तीन सो बेड़ हो गए एक तरह से इस तरह से अस्पतालों की कैपैसिटी बढ़ाई हम होटल नराज हुए होटल कोट में गए हमने कोट में लड़ाई लड़ी और कोट में लड़ाई जीत गए और साड़े तीन हजार बेड्स हम लोगों ने होटल होटल के अंदर पिछले एक महीने में हमने तयार किये हैं अब राधा स्वामी सत्संग ब्यास में दो हजार बेड्स और तयार हो चुके हैं दस हजार बेड्स बहुत जल्दी तयार हो जाएंगे बुराडी अस्पताल जो अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा था उसको टेंपुरेरी बेसिस पे साड़े चार सो बेड्स महा तयार कर दी है तो पिछले एक हफ़ते में पहला हथियार हमारा ये था करोना के खिलाफ युद्ध में हमारा पहला हथियार था कि बेड्स की संख्या बहुत बड़े स्तर पे बढ़ा दी जाएं जून के पहले हफ़ते में दिल्ली में अस्पतालों में बेड्स नहीं मिल रहे थे आज करूना के जितने बेड्स हैं साड़े तेरा हजार बेड्स हैं दिल्ली में जिसमें से साड़े साथ हजार बेड्स खाली पड़े हैं केवल छे हजार बेड्स अक्युपाइड है अभी बेड्स की फिलहाल कमी नहीं है प्राइवेट में भी और सरकार में भी लेकिन हमें हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठना अभी आगे का भी हम इंतिजाम कर रहे हैं और भी beds खाली पड़े रहें beds लेकिन बाईचांज कल को करोना बढ़ गया तो उसकी त्यारी करनी है इसे लिए और भी खूब beds का हम इंतिजाम कर रहे हैं दूसरा हथियार हमारा था टेस्टिंग एंड आइसोलेशन जून के पहले हफते में हमने देखा कि लोगों को टेस्टिंग करने के लिए धक्के खाने पड़ रहे थे कुछ टेस्टिंग लैब्स ने गडबड करनी चालू कर दी पॉजिटिव को नेगिटिव दिखा देते थे नेगिटिव को पॉजिटिव दिखा देते थे उन लैब्स के खिलाफ एक्शन लेना पड़ा और हमने कई सारे कदम उठाए जून के पहले हफते में जहां डेली पांच हजार टेस्ट हो रहे थे आज दिल्ली में 20,000 टेस्ट डेली हो रहे हैं देश में लगबग सबसे ज़ादा टेस्ट डेली दिल्ली में हो रहे हैं 20,000 टेस्ट डेली अब किसी की शिकायत नहीं आ रही है कि टेस्टिंग में दिक्कत है टेस्टिंग एंड आइसोलेशन हम test करते हैं खूब test कर रहे हैं जंब के test कर रहे हैं गली-गली में test कर रहे है और identify करते हैं कौण करोना का मरीज है और उसको isolate करते है बहुत बड़े स्तर पे दिल्ली में चल वा है और इसके लिए मैं खास तोर से केंद्र सरकार का शुक्रियादा करना चाहते हैं, जिन्होंने हमें रैपिट टेस्टिंग में मदद की, एंटीजन टेस्ट, उन्होंने पहले हमें कुछ किट्स दिये, अब तो हमने 6 लाग किट खुद भी खरीद लिये, लेकिन पहले एंटीजन टेस्ट शुरू करने के किट समें केंद्र सरकार ने दिये, पर्मिशन दिये, हमारा हाथ पकड़ के हमें करना सिखाया, इसके लिए हम केंद्र सरकार के आभारी हैं। तीसरा हमारा हथियार था करोना की लड़ाई में तीसरा हथियार है Oximeters and Oxygen Concentrators करोना में सबसे वड़ी दिक्कत होती है कि Oxygen की कमी हो जाती है और Oxygen की कमी होने से आदमी की Death हो जाती है तो हमने जितने लोग घरों के अंदर अपना इलाज करा रहे हैं सब के घरों में Oximeter भीज दिये Oximeter होता है उससे आप अंगुठा डालके पता कर लेते हों कि आपके अंदर औक्सीजन कितनी है तो हमने सारे पेशेंट्स को बोला है वे घंटे दो घंटे में अपनी चेकिंग कर लेना अगर आपकी ऑक्सीजन का लेवल कम हो हमें फोन कर देना हम आपके घर ऑक्सीजन भेज देंगे और आपको अस्पताल में शिफ्ट कर देंगे तो ऑक्सीमीटर जो है एक तरह से सुरक्षा कवच का काम कर रहा है अपने करोना के मरीजों के लिए और ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर अगर कोई अस्पताल में आए तो उसको ऑक्सीजन की सलेंडर की और उसकी कमी नहीं होनी चाहिए इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि सरकार के हर बेड में ऑक्सीजन की व्यवस्था हो तो लगबग चार हजार ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर खरीदें ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर होते हैं जिससे आपको ऑक्सीजन मिल सकती है तो हम कोशिश है कि दिल्ली सरकार के हर अस्पताल के हर बेड के उपर आपको आज ऑक्सीजन मुहया कराने की कोशिश की जा रही है तो ये हमारा कीसरा हथियार है चौथा हथियार है आज करोना के इस खिलाफ युद्ध में प्लाजमा थेरेपी इसमें दिल्ली ने पूरे देश के लिए एक तरह से रास्ता दिखाया सबसे पहले प्लाजमा थेरेपी दिल्ली में ट्राई की गई 29 मरीजों को दिया गया 29 मरीजों के उपर ट्राइल काफी सक्सेस्फुल रहा उसके नतीजे हम लोगों ने केंदर सरकार को ड्रग एंड कंट्रोलर अफ इंडिया को दिये और ड्रग एंड कंट्रोलर अफ इंडिया ने उसके बाद फिर दिल्ली सरकार के अस्पतालों में भी और अन्य प्राइवेट और केंदर सरकार के अस्पतालों के लिए भी मंजूरी देनी चालू किये प्लाजमा थिरेपी से अब प्लाजमा थिरेपी जो है वो कई लोग इस्तेमाल कर रहे हैं जो पेशेंट बहुत सीरियस हो जाते हैं ventilator पे चले जाते हैं या multi organ failure हो जाता है उनके उपर तो plasma therapy ज़्यादा काम नहीं करती है लेकिन moderate patients को की हालत को और खराब होने से बचाती है plasma therapy तो ये plasma therapy हमारा चौथा हथियार है और पांचवा हथियार है survey and screening आज से दिल्ली के अंदर serological survey शुरू हो रहा है 20,000 लोगों का serological survey होगा घर-घर के अंदर जाके serological survey कर रहे हैं जिससे पता चलेगा कि दिल्ली में किस level पे करोना फैला हुआ है इस तरह के और भी खूब survey और screening चलते रहेंगे तो ये पांच हथियार हमारे हैं करोना के खिलाफ हम खास तोर से केंदर सरकार का शुक्रियादा करना चाते हैं जिन्होंने इस लडाई में हमें कदम कदम पे सहयोग दिया हम मीडिया का शुक्रियादा करना चाते हैं जिन्नों ने हमारी समय समय पे कमियां बताई गल्पियां बताई ताकि हमें मौका मिला उनको सुधार करने का। बहुत सारी समाज से भी संस्थाइं हैं जो हमें इस पूरे मुहें के अंदर दिल्ली वालों की मदद कर रही हैं। जीत निश्चत है लेकिन जीत कब होगी ये नहीं कह सकते हैं। करोना हारेगा, दिल्ली जीतेगी और ये पांचों हतियार खुब कारगर साबित हो रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जीत बहँ चक झान लौसरा अजसे लेकिन को सुक्क्षाण करोное शग्ड़utt। झालों झालों पीज़ जयारेगा चेंसे होगी ये ग्रीए पांचों हॉत हैं। झाल झाल